हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लें ताकि हमारी हर इम्पोर्टेंट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, जैसा आप सभी को पता है, अभी जो Q2 के नंबर्स हैं उनका सिलसिला जारी है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Tilak Ventures Ltd के बारे में। आज कंपनी को अपने Q2 के नंबर्स अपडेट करने थे, तो फाइनली नंबर्स आ चुके हैं। तो चलिए वीडियो में देखते हैं। बट उससे पहले अगर हम एक बार स्टॉक की परफॉर्मेंस पर नज़र डालें तो आप देख सकते हैं चार रुपये तरतालीस पैसे पर ये स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। अगर मैं इसकी एक महीने की बात करूं तो आप देख सकते हैं एक महीने में चार परसेंट से ज़्यादा जो है शेयर डाउन है। छः महीने की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं छः महीने में इकसठ परसेंट ये स्टॉक आपको डाउन दिख रहा है। वहीं अगर मैं एक साल की बात करूं तो आप देख सकते हैं एक साल में सेवेंटी वन परसेंट ये स्टॉक जो है अभी डाउन दिख रहा है। और बीच में अगर हम बात करें तो थर्टी एट रुपये तक का हाई इसने लगाया था, वहाँ से जो है बड़ी मीन्स बहुत ज़्यादा इस कंपनी में गिरावट हमें देखने को मिली है। तो अब चलिए हम देखते हैं नंबर जो है कैसे इस कंपनी ने पेश किए हैं। जी, यहाँ आप देख सकते हैं ये मैंने नंबर्स ओपन किए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जो ये फिगर्स दिए गए हैं ये आप लैक्स में दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कंपनी की जो इनकम फ्रॉम ऑपरेशंस है वो कितनी रही है। तो इस क्वार्टर में कंपनी की जो इनकम फ्रॉम ऑपरेशंस है वो thirty six point one six four lakhs रही है, जो कि लास्ट क्वार्टर में eleven point one five four थी। मीन्स ग्यारह लाख की जो इनकम ऑपरेशंस से होती थी वो इस क्वार्टर में बढ़कर छत्तीस लाख से ऊपर पहुंच चुकी है। और अगर आप इसको ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कैलकुलेट करोगे तो लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में उन्नीस लाख की, उन्नीस लाख की जो इनकम ऑपरेशन से होती थी वो बढ़कर अभी thirty six means approx double जो है कंपनी की इनकम ऑपरेशंस से बढ़ती हुई दिखाई दी है। तो ये एक अच्छा साइन है, क्योंकि इनकम जो है अगर ऑपरेशन से आपकी इनकम बढ़ रही है, ऑपरेटिंग इनकम बढ़ रही है, तो वो एक अच्छा साइन है। आगे अगर हम बात करें अदर इनकम से जो इनको रिवेन्यू आया है, तो इस क्वार्टर में बीस लाख रुपए का जो है इनको अदर इनकम से रिवेन्यू आया है, जो कि लास्ट क्वार्टर में फोर्टी फाइव लैक्स था और लास्ट ईयर आठ लाख था। उसके बाद अगर हम इन दोनों को मिला के अगर हम देखें तो टोटल जो रिवेन्यू है वो इस क्वार्टर में fifty six point four nine three lakhs रहा है, जो कि लास्ट क्वार्टर में fifty six point eight seven three था। मीन्स लास्ट क्वार्टर के बिल्कुल मीन्स आसपास ही जो है कंपनी का रिवेन्यू देखने को मिला है। और ईयर ऑन ईयर देखें तो सत्ताईस लाख का जो रिवेन्यू है वो दो गुना से ज़्यादा हमें बढ़ते हुए दिखाई दिया है। तो यहाँ तक तो अगर हम बात करें रिवेन्यू पॉइंट ऑफ व्यू से तो अच्छा जो है यहाँ कंपनी ने परफॉर्मेंस दी है। बट उसके बाद आपको पता है एक एक्सपेंसेस, एक्सपेंडिचर, क्योंकि ये बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो अगर हम फोर्थ पॉइंट पर चलें तो टोटल एक्सपेंसेस, तो यहाँ आप देख सकते हैं कंपनी के खर्चों में ज़बरदस्त उछाल आया है। पचहत्तर लाख रुपए के कंपनी ने यहाँ खर्च किए हैं, जो कि लास्ट क्वार्टर में thirty four five point nine two lakhs थे। तो आप देख सकते हैं एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा कंपनी के बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। और लास्ट ईयर सेम क्वार्टर की बात करें तो वहाँ तो बिल्कुल मीन्स 5.79 लाख के ही खर्चे थे। तो एक्सपेंसेस जो हैं बड़े ड्रास्टिक, बहुत ज़बरदस्त तरीके से यहाँ बढ़े हैं। उसके बाद आपको पता है इनकम माइनस एक्सपेंडिचर या प्रॉफिट आएगा या फिर लॉस। तो यहाँ जो है आप देख रहे हैं कि कंपनी के खर्चे ज़्यादा हैं, टैक्स एडजस्टमेंट्स भी होती हैं, एक्सेप्शनल आइटम्स होती हैं। तो नेट प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड अगर हम देखें तो आप यहाँ एट्थ पॉइंट देख सकते हैं। तो यहाँ कंपनी को साढ़े अठारह, eighteen point five four two lakhs rupee का नेट लॉस हुआ, हुआ है। तो क्योंकि इसकी वजह है कंपनी के जो खर्चे बढ़े हैं उसकी वजह से कंपनी यहाँ लॉस में आई है। लास्ट क्वार्टर में जहाँ कंपनी को तकरीबन 12 लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ था, इस क्वार्टर में साढ़े अठारह लाख रुपए का लॉस हुआ है। और लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में 21 लाख का प्रॉफिट था, वो अभी जो है 18 लाख का लॉस यहाँ पर देखने को मिला है। अगर आप इस चीज़ को अर्निंग पर शेयर की फॉर्म में देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि अभी जो है लॉस में गया है। लास्ट क्वार्टर में zero point zero zero seven का ईपीएस था और लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में zero point zero one seven का ईपीएस था। तो अगर हम ओवरऑल बात करें तो देखिए एक तो पॉजिटिव पॉइंट इन नंबर से ये है कि कंपनी की जो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस है वो अच्छा बढ़ा है, बट जो खर्चे हैं वो कंपनी के बहुत ज़्यादा मीन्स अनकंट्रोल्ड इनको आप एक्सपेंसेस बोलोगे, और उसी की वजह से जो है कंपनी जो है प्रॉफिट से अभी लॉस में हमें जाती हुई दिखाई दे रही है। और इसका जो असर है वो कंपनी के शेयर प्राइस पर जब मंडे मार्केट्स ओपन होंगे तो वो भी आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि नंबर्स जो हैं मेन जो होता है क्वार्टरली जो रिजल्ट्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पिलर होते हैं किसी भी स्टॉक की जर्नी में। तो अभी जो नंबर्स आए हैं वो मीन्स कंपनी ने बड़े ही, अगर आप बात करोगे तो अच्छे नंबर्स नहीं पेश किए हैं, बुरे नंबर्स जो हैं आप इनको बोल सकते हैं, क्योंकि कंपनी के जो खर्चे हैं वो अनकंट्रोल्ड मैनर में बढ़े हैं और इस वजह से कंपनी लॉस में गई है। अब देखने लायक होगा कि जब मंडे मार्केट्स ओपन होंगे तो कैसा रिएक्शन जो है मार्केट का इनके नंबर्स पर रहेगा। मेरे हिसाब से कंपनी ने जिस हिसाब से वीक नंबर्स पेश किए हैं तो थोड़ी और गिरावट स्टॉक में देखने को मिल सकती है। तो चलिए ये तो मंडे को देखेंगे। तो ये था इस वीडियो में मुझे आपको Tilak Ventures के नंबर की अपडेट देनी थी। अगर आपको वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।